जय हिंद साथियों, मेरा नाम है Akash kumar maurya और आप सभी लोग का आपके अपने channal All QP Study पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, CRPF Paramedical Staff, जी हाँ दोस्तों, ये वैकेंसी बहुत ही पुरानी वैकेंसी है। 2020 में यह वैकेंसी आई हुई थी और जिसमें आप लोगों को बहुत दिनों बाद आप लोगों का फिजिकल कंडक्ट कराया गया था। उसके तुरंत बाद आप लोगों का रिटन एग्जाम कराना था, लेकिन वो भी नहीं हो सका और काफ़ी समय डिले करने के बाद हालांकि उसका रिटन एग्जाम जो है उसको ले लिया गया। लेकिन जो प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है वो आप लोगों के रिजल्ट को लेकर प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है कि रिजल्ट कब आएगा। तो आज वीडियो में आप लोगों को इसी बारे में जानकारी देने वाला हूं कि रिजल्ट कब आएगा, ठीक है। और उम्मीद करता हूं आप लोगों इस चीज़ से जो मैं आप लोगों को बताने वाला हूं संतुष्ट भी हो जाएंगे, ठीक है। तो पहली चीज़ तो ध्यान दीजिए कि आप लोगों को 2020 में आप लोगों की वैकेंसी आई हुई थी, ठीक है, और अभी आप लोगों का रिजल्ट नहीं आया हुआ है और इस समय चल रहा है 2023 का लास्ट मंथ और इसमें भी कुछ ही दिन शेष बचे हुए हैं और इसमें रिजल्ट आने की अभी तक कोई भी उम्मीद नहीं है, ठीक है। पहली चीज़ मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा फ्रेंड्स है कि यहाँ पर इसके मैंने जो है ऑफिशियल, ठीक है, ऑफिशियल तरीके से मैंने आप लोगों के लिए पता किया हुआ है और अनऑफिशियल, ठीक है, अनऑफिशियल तरीके से भी मैंने यहाँ पर पता किया हुआ है। कोई भी जानकारी अभी तक नहीं निकल कर आई है कि आप लोगों का जो रिजल्ट है, ठीक है, जो रिजल्ट है वो कब आएगा, ठीक है। इसके बारे में अभी विभाग से कोई भी जानकारी नहीं दिया गया है और जो मेरे अंदर से जो है जहाँ से इंफॉर्मेशन मैं निकालता हूँ है, ठीक है, वहाँ से भी अभी ऐसा कोई भी डिटेल्स नहीं दिया गया है। हालांकि जो है ऑफिशियल तरीके से जो जानकारी पहले आती थी है वही जानकारी इस बार भी दी गई है कि जल्द ही आप लोगों का रिजल्ट आएगा, ठीक है। लेकिन ये चीज़ मैं आप लोगों को जो है यह कह सकता हूँ कि वाकई में आप लोगों का अब ज़्यादा समय आप लोगों के पास नहीं बचा हुआ है, जल्द ही आप लोगों को रिजल्ट देखने को मिलेगा। अब बहुत सारे युवा सोच रहे होंगे कि आप तो हमेशा इससे ही कहते आ रहे हैं, बट इस बार आप लोगों फैक्ट को देखिए, 100% आप लोगों को ऐसा लगेगा कि नहीं वाकई में रिजल्ट आने वाला है, ठीक है। पहले चीज़ तो देखिए कि सीआरपीएफ पैरामेडिकल की जो वैकेंसी है ये 2020 में आई हुई है, ठीक है, ये चीज़ क्लियर। इसके बाद आप लोगों को ट्रेड्समैन की वैकेंसी आई, ठीक है, उसका भी आप लोगों का रिटर्न एग्जाम हो चुका है, उसका भी आप लोगों का रिजल्ट बाकी है, ठीक है, रिजल्ट उसका भी नहीं आया हुआ है। और एक चीज़ और ध्यान देंगे कि सीआरपीएफ ट्रेड्समैन का जो आप लोगों का ट्रेनिंग शेड्यूल रखा गया है वो आप लोगों का रखा गया है मई मंथ में, ठीक है, मई मंथ में आप लोगों का उसका ट्रेनिंग शेड्यूल रखा गया है और उसका जो है लास्ट जनवरी, ठीक है, कब आप लोगों का लास्ट जनवरी मंथ में आपका उसका फिजिकल कराना है, ठीक है, क्या कराना है, फिजिकल कराना है, तो उसका रिजल्ट आप लोगों को जो है, है जल्द ही देखने को मिल जाएगा। लेकिन ये पुरानी वैकेंसी है, सीआरपीएफ अपना शेड्यूल के अकॉर्डिंग चल रहा है, तो इससे ये बिल्कुल साफ है कि आप लोगों का पहले जो है पैरामेडिकल स्टाफ का रिजल्ट आएगा, उसके बाद जो है ट्रेड्समैन वालों का रिजल्ट आएगा।
तो यानी कि आप लोगों का लास्ट जनवरी तक आप लोगों का ट्रेड्समैन वालों का फिजिकल होगा। तो इससे ये बिल्कुल क्लियर होगा कि इसके रिजल्ट आने के पहले आप लोगों का रिजल्ट आएगा और ये रिजल्ट आप लोगों का उम्मीद लगाया जा रहा है, ठीक है, कि 10 तारीख तक, ठीक है, 10 से लेकर 15 तारीख तक आप लोगों के रिजल्ट जो हैं वो आ जाएंगे, ठीक है, ऐसा उम्मीद लगाया जा रहा है। और ये जानकारी भी मैं आप लोगों को प्रोवाइड कर रहा हूँ। हालांकि ये जानकारी ऑफिशियल नहीं है, ये आगे पीछे हो सकता है, बट जैसा अनुमान लगाया जा रहा है उसके अकॉर्डिंग आप लोगों का 10-15 तारीख तक आप लोगों के रिजल्ट आ जाने चाहिए। हालांकि जो भी अपडेट रहेगी मैं आप लोगों को अपडेट करता रहूँगा। मैं जानता हूँ आप लोग काफ़ी हताश हो चुके हैं क्योंकि बहुत पुरानी वैकेंसी है और बहुत ज़्यादा डिले हो रहा है और यूट्यूब पर आप लोगों को रेगुलर बहुत सारे वीडियो देखने को मिल रहे हैं कि आज आएगा रिजल्ट, कल आएगा, परसों आएगा। बट आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि मेरा जो है वीडियो जो CRPF Paramedical Staff से रिलेटेड आता है वो इतने जल्दी नहीं आता। महीने में मैं एक दो बार आप लोगों के लिए वीडियो लेकर आता हूँ और जो भी जानकारी मुझे मिलती है उसके अकॉर्डिंग बताता हूँ। हालांकि इस बार अभी मेरे पास कोई अपडेट नहीं था, लेकिन जो यहाँ पर सीआरपीएफ ट्रेड्समैन को लेकर अपडेट आया हुआ है उसके अकॉर्डिंग मैं आप लोगों को जानकारी दे रहा हूँ। कोई भी ऑफिशियल अपडेट अभी तक नहीं आया हुआ है, ना ही कोई अंदरूनी विभाग से कोई जानकारी मिली हुई है, लेकिन जो तर्क कह रहे हैं उसके अकॉर्डिंग मैं आप लोगों को ये जानकारी दे रहा हूँ। बाकी आप लोगों को जो है ये वीडियो कैसा लगा हमको कमेंट करके जरूर बता सकते हैं और आप लोगों को क्या लगता है कि कब तक रिजल्ट आएगा, अपना राय भी हमको कमेंट बॉक्स में जरूर दे सकते हैं। उम्मीद करूंगा आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। बाकी रिजल्ट जब आएगा मैं आप लोगों को अपडेट कर दूंगा, कोई ऑफिशियल अपडेट रहेगा या फिर अनऑफिशियल अपडेट रहेगा मैं आप लोगों को अपडेट करूंगा ही करूंगा, लेकिन तभी मेरा वीडियो आएगी जब कोई ऑथेंटिक जानकारी मिलेगी तभी, ठीक है। अदरवाइज आप लोगों को हमारी वीडियो जो है अदर लोगों की तरह डेली बेसिस पर आप लोगों को वीडियो नहीं देखने को मिलेगा कि आप लोगों को व्यूज के चक्कर में आज वीडियो दे दिया, कल दे दिया, परसों दे दिया, ऐसा मेरा कोई भी उद्देश्य नहीं है। आप लोग हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं, ठीक है। मैं हमेशा ये वीडियो आप लोगों के लिए नहीं लेकर आऊँ, कोई जानकारी मुझे लगती है कि आप लोगों को देनी चाहिए तो ही मेरा वीडियो आता है, अदरवाइज आप लोगों के लिए कोई भी वीडियो नहीं आता है, ठीक है। तो उम्मीद कर रहा हूँ आप लोग इस चीज़ से संतुष्ट होंगे। यदि संतुष्ट होगा तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ऐसे ही लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आप लोगों को हमेशा जानने को मिलती रहेंगी है, तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बाकी मैं मिलता हूँ फिर से नई जानकारी के साथ नई वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।